हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। आज हम बात करेंगे interview के बाद जब इंटरव्यूअर आपसे पूछे कि do you have any questions for me, उस टाइम पे आपको किस तरह की क्वेश्चंस नहीं पूछनी चाहिए और किस तरह की क्वेश्चंस आपको पूछनी चाहिए। सो, सबसे पहले आपको लेफ़्ट साइड पे मैं वो क्वेश्चंस डालूँगी जो आपको पूछनी नहीं चाहिए, अवॉइड करनी चाहिए, और राइट साइड पे वो जो आप पूछ सकते हैं। सबसे पहला आप टेम्प्ट हो सकते हैं ये पूछने के लिए कि आ, कितनी सैलरी ऑफर करेंगे इस जॉब के लिए। आ, मैं रिकमेंड करूँगी कि आप ये सवाल डायरेक्टली इंटरव्यूअर से ना पूछें, वो भी तुरंत interview के बाद। ये सवाल आप बाद में एचआर से या interview ख़त्म होने के बाद अगर आपको कोई कॉल करता है उस टाइम पे आप पूछ सकते हैं, या फिर जब आपको ये वाला जॉब ऑफ़र या ओपनिंग दिखी थी, जब एचआर से आपकी बात हुई थी, उस टाइम पे आप उस पर्टिकुलर रोल का बजट पूछ सकते हैं। लेकिन interview के तुरंत बाद जब इंटरव्यूअर पूछे, स्पेसिफिकली टेक्निकल interview के बाद जब इंटरव्यूअर पूछे आपको कितनी आपको क्या क्वेश्चंस हैं, तो सैलरी के बारे में ना पूछेगा। दूसरा क्वेश्चन आपको जो नहीं पूछना है वो ये है कि इस पूरे सिलेक्शन प्रोसेस में कितने interview राउंड्स होंगे और इसका रिजल्ट कब आएगा। इसका रिजल्ट कब आएगा आप मे भी पूछ सकते हैं, बट कितने राउंड्स होंगे या फिर कितने कैंडिडेट्स को आप लोग interview कर रहे हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आप अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो इसलिए क्योंकि इसमें एक चीज़ होती है कि आपको इस पर्टिकुलर रोल के लिए विलिंगनेस दिखाना है, लेकिन डेस्परेशन नहीं दिखाना है। तो इस टाइप की क्वेश्चंस जो हैं आप इंटरव्यूअर से ना पूछें। बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारी राउंड्स होती हैं और जो इंटरव्यूअर interview ले रहा है उनको खुद नहीं पता होता कि कितनी राउंड्स होती हैं। तो ये क्वेश्चंस जो हैं आप एचआर से बाद में पूछ सकते हैं, interview के बाद मत पूछेगा। और लास्ट क्वेश्चन जो आप interview के टेक्निकल interview के तुरंत बाद आपको नहीं पूछना है वो ये है कि आपका interview परफॉर्मेंस कैसा था, क्या आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, बाकी कैंडिडेट्स के कंपैरिजन में आपने किस पॉइंट्स पे अच्छा किया और किस किस पॉइंट्स पे आपको इम्प्रूव करना चाहिए है। इस इस इन ये क्वेश्चन जो है आप बाद में जब आपको interview का रिजल्ट पता चल जाएगा उस टाइम पे आप एचआर से पूछ सकते हैं कि आपका परफॉर्मेंस कैसा था, क्या कोई इम्प्रूवमेंट पॉइंट्स हैं, किस टाइप का फीडबैक वो आपको दे सकते हैं। लेकिन टेक्निकल इंटरव्यूअर से ये क्वेश्चन आपको नहीं पूछना चाहिए। टेक्निकल इंटरव्यूअर से जो क्वेश्चंस आप पूछ सकते हैं वो इस तरह की क्वेश्चंस हो सकती हैं। पहला क्वेश्चन तो ये है कि क्या ये एक नया रोल है या फिर ये एक बैकफिल रोल है। बैकफिल मतलब उस रोल पे कोई काम कर रहा था, उन्होंने छोड़ दिया और उस पोजीशन को दोबारा से फिल करने के लिए आपका interview लिया जा रहा है। दूसरा क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हैं कि क्या इस रोल के लिए रेडीमेड काम तैयार है या फिर मेरे को हायर करने के बाद आप काम ढूंढना शुरू करेंगे। जैसे कि अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजर के रोल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप पूछ सकते हैं कि क्या प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी company के पास रेडी हैं जो मुझे आके तुरंत ही करनी शुरू करनी है, या फिर मेरे आने के बाद आप लोग प्रोजेक्ट ढूंढना शुरू करोगे। इससे आपको पता चलेगा कि ये जो रोल है ये कितना सॉलिडली बना हुआ है। अगर एग्जिस्टिंग रोल है तो आ, सारा काम, सारे प्रोजेक्ट सब कुछ बना बनाया आपको मिल जाएगा। नया रोल है तो उसके अलग चैलेंजेस हो सकते हैं। मैं अच्छे बुरे की बात नहीं कर रही हूँ, आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। आप फिर ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि इस रोल में आपके पीयर्स कौन होंगे, मतलब आपके साथी कौन होंगे जो लोग आपके इक्वल लेवल पे आपके साथ काम कर रहे हैं। कई कई रोल्स में ये बहुत ही क्लियरली रोल का नाम सुन के पता चल जाता है, जैसे sales representative, area sales manager, director, IT director, इस टाइप के रोल्स में आपको पता चलता है कि आपके जो कोलीग्स हैं, आपके जो पीयर्स हैं वो दूसरे रीजन के या दूसरे प्रोडक्ट के सेल्स वाले हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे रोल्स होते हैं आजकल, तो बहुत सारे ऐसे नए डेजिग्नेशंस खुले हैं जिसमें पता नहीं चल पाता कि मेरे पीयर्स कौन हैं, मेरी तरह ही मेरे जैसे काम करने वाले दूसरे लोगों को क्या बुलाया जाएगा, उनका किस टाइप का काम होगा। तो ये क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं कि who will be the peers for this role. एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इसी से रिलेटेड आप ये पूछ सकते हैं, जब आपको पता चल जाएगा कि आपके पीयर्स कौन हैं, आप ये पूछ सकते हैं कि इस रोल के लिए ग्रोथ पाथ किस तरह से होगा, इस रोल में नेक्स्ट लेवल क्या होगा और इस रोल में मैं सबसे हाईएस्ट लेवल किस लेवल तक डायरेक्टली पहुँच सकती हूँ। बहुत सारे ऐसे रोल्स हैं जिसमें एक बहुत ही स्ट्रेट अवे ग्रोथ पाथ होता है अप टू मान लीजिए प्रेसिडेंट लेवल। बहुत सारे ऐसे रोल्स भी हैं जिसमें ग्रोथ पाथ होता ही नहीं है, इस रोल के बाद कुछ डायरेक्ट सीधा प्रमोशन का रोल आपको दिखेगा ही नहीं। उस वजह से आपको इस रोल के लिए ग्रोथ पाथ अगर आप पूछेंगे तो टेक्निकल इंटरव्यूअर आपको बता पाएंगे कि इस रोल में जो लोग काम करते हैं वो यूजुअली सेल्स में जाएंगे या ऑपरेशंस में जाएंगे या सप्लाई चेन में जाएंगे या फैक्ट्री में जाएंगे। इस तरह से आपको इंसाइट दे सकते हैं कि आपको इस रोल में किस तरह से आप प्रमोशंस या ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आप इसी ग्रोथ वाले पॉइंट को और खींच के फाइव और टेन ईयर आउटलुक पूछ सकते हैं। आप इसी प्रीवियस रोल में जो काम कर रहे थे उनका ग्रोथ पाथ पूछ सकते हैं कि उन्होंने किस तरह से ग्रो किया। आप ये भी पूछ सकते हैं कि आपकी ड्रीम डेजिग्नेशन तक पहुंचने के लिए क्या ये रोल आपको हेल्प करेगा। तो इस तरह से इस रोल की कंपनी में ग्रोथ पाथ आप पूछ सकते हैं। और सबसे लास्ट पॉइंट जो मैं सजेस्ट करूंगी आप पूछ सकते हैं इंटरव्यूअर से, वो ये है कि इस रोल के लिए किस तरह की ट्रेनिंग्स ऑफर की जाएंगी, Uh, क्या कोई ट्रेनिंग ऑफर की जाएगी या नहीं की जाएगी, किस तरह का स्किल सेट आप एक्सपेक्ट करते हैं। और मैं ट्रेनिंग जब मैं सजेस्ट करती हूँ तो मैं सिंगल एक जब ज्वाइन करते हैं इंडक्शन ट्रेनिंग या इनिशियल ट्रेनिंग की बात नहीं करूँगी, आपको ज़रूर कंटिन्यूस ट्रेनिंग की बात करनी चाहिए कि जब आपने ज्वाइन किया आपको एक्स वाई जेड ट्रेनिंग मिल गया, लेकिन हर साल आपको किस तरह का ट्रेनिंग मिलता है, हर मान लीजिए प्रोजेक्ट के लिए क्या आपको नया ट्रेनिंग मिलता है, क्या हर असाइनमेंट के लिए आपको नया ट्रेनिंग मिलेगा, जो फर्स्ट ईयर में आपको ट्रेनिंग दी गई थी क्या उसका रिफ्रेशर ट्रेनिंग मिलता है। तो इस तरह से आप continuously training, continuous learning, continuous training, ongoing training का क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इस रोल को करने के लिए और इस ग्रोथ पाथ तक जाने के लिए इस ऑर्गेनाइजेशन में मेरे को किस तरह का ट्रेनिंग या लर्निंग सपोर्ट मिलेगा। तो ये वो क्वेश्चंस हैं जो मैं सजेस्ट करूँगी आप कंसिडर करें ना पूछने के लिए टेक्निकल इंटरव्यू से। और ये जो questions हैं आप कंसिडर करें टेक्निकल इंटरव्यूअर से पूछने के लिए। वैसे एक बहुत ही लॉजिकल पॉइंट ये भी है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं पूछना, आपकी ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी आंसर्ड हैं, तो I don't have any questions भी आप बोल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है अगर इंटरव्यूअर ने आपको पूछा do you have any questions, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई ना कोई क्वेश्चन ज़बरदस्ती पूछना ही है। आप बोल भी सकते हैं कि मेरे पास कोई डाउट्स नहीं है। Having no doubts is also okay. लेकिन अगर आपको लगता है कि आप आप ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे प्रिपेयर करके जाने में, तो ये क्वेश्चंस आप अपने दिमाग में रख के जा सकते हैं।